हेलो एवरीवन तो आजना वीडियो लेक्चर नी अंदर आपने डिपलोमा सिविल एंजिनियरिंग ना 30 सेमेस्टर नी अंदर आउतो सब्जेक्ट एटले के कंस्ट्रक्शन टेक्नोलोजी एनी अंदर ना अती महत्वना बे टोपिक एटले के कैसोंस अने कोफर डेम्स अब इने टोपिक उपर आजना वीडियो लेक्चर नी अंदर आपने डिटेल मां चर्चा करवाना छेये हवे जो आजना वीडियो लेक्चर ना आपने मेजर लर्निंग पॉंट्स उपर वात करिये तो सव प्रथम आपने जोशु के what is the कैसोंस एटले के कैसोंस केने केवा मा आवचा त्यार पची different types of कैसोंस एटले के construction site उपर जे अलग अलग प्रकानना कैसोंस ना उपियोक थाई चा एने उपर चर्चा करशु त्यार पची what is the कोफर डेम एटले के कोफर डेम के ने के वा मा आवचा and then after different types of कोफर डेम के जे construction site उपर यूस थाई चा ए बद्धा पोईट उपर आजना वीडियो लेक्चर ने अंदर डीटेल मा चर्चा करशु अब सवपरत्यम जो आपड़े वाद करिये तो क्या सुन्स आए तमां फिगर मा जो होए रिते के एक बोक्स टैप स्टक्चर देखाई जे जेनी सराउंडिंग चारे बजु पानी जे अने एनी बोक्स टैप जे स्टक्चर जे एनी अंदर फाउंडेशन वर्क था जे तो क्या सुन्स नी आगड़ जो वाद करिये तो क्या सुन्स होँचे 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 तो क मेजोरिटीक एसिस्ट नी अंदर, जे कैसौंस छे एक केवी जगी उप्योग मा लेवाता आओई छे कि जीया चारे बाजु सरांडिंग मा पानी छे और पानी नी वच्चे तमारे कंस्ट्रक्षण वर्क करवानू छे तो पाणी नी अंदर जे construction work करवानू छे ना foundation तरीके cations छे एक permanent structure तरीके उप्योग मा लेवा तो एक भाग छे It is used to place the foundation under water जे मा प्रयागड़ वाद केरियें के पाणी नी अंदर foundation मुक्वा माटे के नो उप्योग करवा मा आवे छे Cations नो उप्योग थाई छे अवा जो Cations ना टाइप नी वाद करिये तो उना मुख्या त्रण प्रकार छे पेलू आवे छे box Cations बिजू आवे छे open Cations और wells अने त्री जो आवे छे pneumatic Cations तो आवे त्रणे त्रण पॉइंट उपर आगड़ आपड़े जोसु एटले के Cations ना त्रणे त्रणे त्रण प्रकार जोसु आवे मा सवती पेलू आवे छे box Cations आए तम फिगर मा जो वही रिते के box Cations चे एनो तम ने निच्चे नी साइद पेला plan view आपएलो छे और उपर नी साइद side view आपएलो छे तो के a box Cations is a strong watertight vessel open at the top and close at the bottom एटले के आप watertight vessel जे, vessel एटले के भी वस्तु के जे पाणी मा तरी सक्या आथ्वा तो पाणी मा डू भी सक्या तो watertight vessel जे, जे के भी छे, के उपर थी खुली जे, पन नीचे थी के भी वही चे, बंद वही चे एटले के एनु तड़ियू पयक वही चे, आनु उपर नो भाग्यव वही चे, खुलो वही चे इट इस मेड वफ timber, reinforced concrete, और steel एटले के material नी जो वाद करियेक, जे माती box Cations बनावा मा आवे चे तो के माती बनावा मावे timber, एटले के लाकडू, reinforced concrete, एटले के जेना आपड़े RCC कईये चे, ते, अथवा तो steel ना बनावे लावे चे जे प्रकानी requirement चे, जे प्रकानी condition चे construction नी, एना अधर त्रण माती कोईपण एक material चे, चोस करवा मा आवतु वही चे तो केसोनीज बिल्ड ओन लेंड, देन लॉंच्च अन फ्लोट, फ्लोटेड टु पीयर साइड, वेर इट इस संक इना पोजिशन केवानों मतलब सुँँथाई जे, के आ बोक्स केसोन चे, इस सर्वात मा पिला, कोई फेक्ट्री मा आथो तो construction site उपर जमीन उपर एनू construction आकु तियार करवा मा आवे चे लाकडा ना वोई, RCC ना वोई, के स्टिल ना वोई, तियार पच्छी एनने क्या सुधी तोके बाराजीस जेने के फ्लोटिंग बाराजीस होई जे एक प्रकानु तरतु प्लेटफोर्म जे, पाणी उपर तरतु प्लेटफोर्म जे, एनना ही मद अत्ती, जेते पीयर अग्या को जे ब्रीज होई, यहां ब्रीज मा बेज सेड ना एंड ना कोलम्स ही वाई ना वच्चे ना जे कोलम्स होई छे एने पीयर स के वा मा आवे चे, ताहिए एक्जेम्पल तरी के सुँ लीदू छे, पीयर स लीदू छे, सपोज के कोई ब्रीज बनावा नो छे, अं अटले के तर्तू करवा मा आवे, अने त्यार पच्छी जे पीयर स नी एक्जेट लोकेसन छे, त्यां पोचाडी अने तेने सुँ करी देवा मा आवे, डुबाडी देवा मा आवे, Once it is placed in a position, then it is filled by a sand filling, आये तमा जो भिगर मा देखा है रिते के sand filling, sand filling एटले के रेती वोई, माटी वोई, के gravel वोई, एनी मदत त्ये कोखत जे लोकेसन उपर पोची जाए, त्यार पच्छी एने माटी अथवा तो ग्रेवल थी आखे आखो क्यों कर देवा मा आवे छे, भर बेसी जासे, आने त्यार पच्छी एनी उपर PS नुँ वर्क छे, एक चालू करवा मा आवे छे, that means के PS नुँ कंस्ट्रक्शन करवा मा आवे छे, आये तम फिगर मा जो ओ एटले, इरिते, के सावती उपर नो जे भाग चे, टोप प्लग, टोप प्लग नी उपर RCC नो बने बेसाडवा मा आवे, त्यार पची एनी उपर जे, PS नुँ आखे आको, कंस्ट्रक्शन वर्क छे करवा मा आवे छे, अवे आगड़ बात करिये तो, के सचा टाइप ओप क्यासोन इस यूजड वेर बेरिंग स्टेटरम इस अवेलेबल एट सलो डेफ्थ, और वेर लोडर वेरी हेवी, यहां प्रकार ना क्या सोन, अटले के बोक्स क्या सोन जेने के वा मा आवे, एक यहां जग्या यूज थाई जे, के जहां बेरिंग स्टेटरम इस अटले के जमीन नी ए लेयर, के जहां अगीकत मा वजन सहन करे, कोई पन कंस्ट्रक्शन धातू वोई, जनरल के के सिस्मा, तो जे जमीन नी उपर नी माटी पची नी जे पत्थर वाडी लेयर वोई, ए आखे आको वजन सहन करवानों काम करती वोई, तो एवी जग्या, के जहां जे पत्थर नी लेयर छे, इक खूब छीचरी वोई, एटले के ओची उंडा या वेली वोई, अथवा तो जे पियर्स चेनी उपर पड़तो लोड ची बो वधारे नो वोई, तो एवा के सिस्मा ची बोक्स केशन ची प्रिफर करवा मा आउतु वोई छे, पान, अवा जो डीटेल मा वाद करिये, तो के कंडिशन फेवरेबल फोर दो कंस्ट्रक्शन ऑब बोक्स केशन, एटले के ब पानी नी अंदर जे आपने जे जग्याए बोक्स केशन बेशारवा नूँ छे, ए जग्याए अतवा जे जग्या फाउंडेयेशन करवानू छे, तियां, अंडर ओтор क्ोईपन प्रइकान ऐस्केवेशन करवा नी जरूर न वोई, तो एवा के सिस्मा अंदर बोक्स केशन च हुँ हावे एवी जग्या के जहां पाणी नो जे फ्लो छे एनी जे वेलोसिटी ची बहु ओच छी वोई जेने कार्णे आजे केसों छे नो धुआ नो थे तो एवा केसिस मां बोक्स केसों छे उप्योग मां लेवात वोई छे त्यार पच्छी दा बेड मत्रियल बेड मत्रियल इस लूजए नव आद बेड मत्रियल चे लूज़ वोई अने जरूर पड़ तो यहने तमें बार काड़ी सकता हो द्रेगलिंग नी मदथी एतले, धेट मिस के जै तडियानु जै मेट्रियाल छे है न तमे जरूपड़े तो खोटकाम नी थोड़ी घणी जरूपड़े तम बार काड़ी सको तो एवी जग्या याची बोक्स केस ओंचे यूस्थत तुवई चे एटले के जहां पाणी नी उंड़ाई छाथी मांडी ने आठ मिट्र जहेतली होई तो एवा केसिस माची बोक्स केस ओंचे प्रिफर करवामा आउट वोई छे बोक्स केस ओंचे बार करिए ओपन केसों के जहने वेल पन के वामा आवे छे के ध aika ओण आन ओपन केसों Is a box of timber, reinforced concrete, steel or machinery which is opened at top and bottom याटले के आजे केसों छे एए बोक्स केसों नी जह माच timber आटले के लाकड़ू, reinforced concrete आतले के RCC तियार पाचे आवे छे steel अने एक वधरानू, मेस्टनरी, एतले कि इटो अथो तो पत्थन नू चंतर काम करी ने, लाकडा नियाजू बाजू, एनी मदत्ती बनावामा उत्तु होई छे, अने ओपन केसोन नी बिजी खासी आती ही छे, कि उपर अने निचे, बन्ने साइट्ती खुलावे छे, देट मि बिजी ना फाउंडेशन माटे छे, उपन केसोन वपराता होई छे, पाच आगड़ बात करियें, कि उपन केसोन अर ओल्सो कोल्ड वेल फाउंडेशन, एटले कि जो को ये विखती के, कि वेल फाउंडेशन पर क्या पाणी नी अंदर, तो यहने उपन केसोन तरीकेत में इब या चाय भूलप पुवृप सरक्न सफसे यह टो पेला सर्कुलरistem च्प पचीश क्यों संव फिक्स नार जिसे के रित Biraz कि अला जो पचिछ पॉएय्छिद्खु ग्रैंटप फॉपूज नी तमारे रिक्वार्मेंट छे एना अधर कोई पण एक सेप छे पसंद करवामा आउतो होई छे अवगर आगड़ वात करिये तो धे यार यूजट ओन सेंडी और स्वोप्ट बेरिंग स्टेटरम लायबल टू स्कोर एटले केवी जगिया यूजट ताई के जया जमिननू लेयर चे ताड़ चे इकेवुचे सेंडी एटले के रेती वादू ज़े अथवा तो स्वोप्ट बेरिंग ज़े एटले के यूजट वजन सहन कवानिक समता केवी ज़े ओची ज़े आने ज़े पाणी ना प्रवा साथ धोई जटू होई तो एवा कैसेस माँ छे आपने वेल सेट्रन कई यूजट वेल फाउंडेशन चे यूजट करवा माँ अब दरन ज़ेकनो जेनी माटी चे एकदम लूस चे तर येन अप्रवाने कान तर धुवाई जाई ज़े फाउंडेशन धुवाई जवानी बीक चे तो एवा कैसेस माँ छे ओपन कैसों चे आपड़ेवा आपरी सक्या इट अलसो यूजट वेर नो फर बेर इस अवेलेबर फोर लार्ज डेफ्ट बिलो दो सर्फास अब फर बेर एटला सों एवू माटी नू एवू लेयर अथो जमिन नू एवू लेयर क्या ख्याका स्ट्रक्चन वजन सहन करी सका अब एवू छे बो उंड़ाई शुदी अवेलेबल नथी सपोज के उपनी माटी तो लूस अच् पाणी पाणी नक तडियानो भाग इतडियानी माटी के विचे लूस चे पाणी येनी नीचे जो उंड़ाई शुदी जाए तो त्या पण बो उंड़ाई शुदी मजबूत एवू लेयर नत मरतु जमिननू के जाख्याको वजन सहन करी सका तो अवा प्रकानू जे कंस्ट करूँ वई तो ते नमुक फेक्टरस आपकेला जे के सिलेक्शन अपसे आपण केस वान डिपेन ओ ओन ओन दे फोलोविंग फेक्टरस ये लेक्शन करूँ जे तो तमा पेलू आवे जे तो डाइमेंशन ओफ बेस ओब दपीयर और अबुटमेंट पीयर निए अबुटमें नहीं करते इने अबूटमेंट के वाम आवे तो जा पीर ने अबूटमेंट छे एनो डाइमेंशन के वाँ छे एनो शेप के वो छे इना अधर ए ओपन केशन नो शेप नकी था तो हुई त्यार पाची ease of sinking एतले के कोई particular condition माटे क्यों सेप छे क्या सेप नो तम्हें ओपन केशन बनाव सो तो easily sink एतले के डूबी जासे त्यार पाची cost of sinking एन शट्रिंग एतले के जे sinking माटे जे अलग अलग प्रकान ना वोटर वेसल यूस था है जे मरीन वेसल यूस था हुआ ना चे तो एनो जे खर्च चे त्यार पाची जे manpower छे त्यार पाची एने lift करवा माटे lifting machines चे एतले के एने sinking माटे एन त्याना आप पाची ओए त्यां शोदी cost ओच हो थाई एवा प्रकानो शेपची पसं करवा माँ आउत होई छे त्यार पाची वर्टीकल एन होरिजोंटल फोर्स एक्टिंग ओन द वोल अवा जे रा क्यासोन छे क्यासोन नी बद्दी बाजु जे वोल जे एने उपर होरिजोंटल फोर् वोबू करेलू जे तो पीर वोबू करेलू जे एनना द्वारा जे वजन पड़े छे ते तो एना दर एवल फोर्स केटलो जे एना दर शेप नकी थतो होई छे मेजुरेटी केसिस ने अंदर वाद करिये तो शर्कुलर सेयप छे वर्टिकल फोर्स सहन करवा माटे नो बेस्ट मा बेस्ट छे तेट मिस के जनो क्रोस सेक्शनल अरिया के वो होई शर्कुलर फोम माई सवती वधार वजन सहन करी सकतो होई छे तेन आफ्टर दो कंसीडराशन ओप टिल एन शेप द्यूरिंग तो सिंक के जैरे डूबारता हो त्यारे पाणी ना प्रवाने काणी येनी लोकेशन थी केटलो त्रासू जासे अथ्वा तो केटलो शेप थासे ये पन कंसीडर करवू पड़े कोई प्रकानों सेप नकी करत वक्त है हवे ओपन केश हो नथवा तो जेने वेल कहिया छे येना कंपोनेट नी वात करियो ताहितम फिगर मा जोओ रहे ते अलगलग कंपोनेट छे पीर छे वेल केप छे टोप प्लग, बोटम प्लग, कटिंग एज, कर्ब येने स्टिनिंग ता बद्धा कंपोनेट छे वारा फरती वारा आपने जो शो, येमा पेलो आवे चे कटिंग एज, ओए ताम फिगर मा जोओ रहे ते के कटिंग एज चे क्या होई चे सवथी निचेन भाग मा वई चे, तोके इट इस प्रोवाइड अ कंपेरिटिवली शार्प एज, टो कट द शोल बिलो द्यूरिंग सिंकिंग ओप्रेशन, येटले के जेर सिंकिंग ओप्रेशन थत्यू ववाई, त्यारे जे आ स्टील नी बनावेली जे ब्लेड छे त्वा तो एज चे सार्पेज, ए माटिना सू करसे, काप वानों काम करसे, सा माटे कान के ओपन केसवान छे, लूस वाल माध बनावेलू येटले के हेवी फोर्स तमारे लगाड़ों नहीं पड़े, पर क्यासोल ना सेल्फ एट ने काने इसू थाज, जमीन माँ, जमीन कापती जाज, येटले के जनी साइड नी जा पोड आई चा, ये पंदर एक्सो पचा से माँ, ये पंदर सेंटीमेटर जे टली पोडी होई त्यार पचे आवे चे कर्ब, तो के कर्ब ना बिया परपस चे, पेलो सुँँँँचे, के दूरिंग दा सिंकिंग इट एक्स्ट अज एक्स्टेंशन अब कटिंग और अल्सो प्रवाइड दा सपोर्ट तु दा वेल, स्टिनिंग और बोटम प्लग, आज सुँँँचे, पेलो परपस चे, कि जय कटिंग जया जय चे एनए वधैरानो एक्स्टेंशन आपि एनए एक्स्टर सपोर्ट आपे चे अनए ते उपरांद बिजया केनः सपोर्ट आप से, तो के स्टींग अनए जय बोटम प्लग चे एन अपन सुँँँँँँँँँचे, इस सपोर् पर फिक्स थेग्यों, तेर पछी येनू बिजू कारिया सुँँँचे के येनी उपर जेटलो वजन पड़े आचे, बद्धा वजन ने माटी शुदी पोचाडवानों काम छे, ये कौन करसे, कर्ब करसे, क्यमाती बनावामा आवे छे, तोके रीइनफोस्ट कॉंक्रीट सीम येटले के जे आकी जे आके बोडी जे, आके आकी जे केसोंन्स जे, येनी इन बोडी कही जे, श्टिनिंग जे, येना ये पाच अभीयक कारिया जे, पहलू क्यू जे? टो इटता अज PBS ups इलेखे त, ये एक्ट से अंदर दाखल थतु शक्क्यों त्यां सुधी रोकवानू कारिया करें. येतले के पाणी ने अंदर दाखल थतु अटकावें. During the sinking process. येतले के डुबवानी प्रक्रिया दरंब्या. त्यार पचीस होंचे and the structural member to transfer the load to the soil below afterward. अप्टरवड येतले के येक वकत डुबी ग्यू, sink थे ग्यू, position उपर fix थे ग्यू. त्यार पची येनी उपनो जेटलो वजन चे बदो वजन कर्ब थुरू क्यां सुधी टांसपर कर से? तोके soil मा. येतले के stinning जे stinning बदो वजन कर्ब ने आपसे और कर्ब बदो वजन क्यां टांसपर कर से? श्वल ने अंदर. त्यार पची वाद करिये stinning में consist of brick machinery और reinforced concrete cement. येतले के material नी वाद करिये छे कातो E2 नो चंतर काम करीन बनावे लुए और कातो RCCC नो structure वाई चे अनि येनी जो जाडे नी वाद करिये तो येनी जे thickness चे गम्में कंडिशन मा 45 cm थी ओछी होवी जोई ये नए त्यार पची नो जे पार्ट चे ये चे bottom plug तमें आगर फिगर मा जो हुए हम सवती निच्चन भाग inverted arch शेप नो होई चे तो का bottom plug of concrete has to be designed for an upward load equal to soil pressure minus self weight of the bottom plug and sand filling एतले के जे bottom plug ची inverted arch जे उकारिया करा चे उन्दी जे arch होई एना जे हो अने एन्यू पनो जे load चे के सपज के civil engineering ना जेतला structure चे एन्यू पर केटलो load पड़ से एना धर एन डिजाइन धत्ती होई तो जे bottom plug उपर जे load पड़ आ जे जेना माटे bottom plug नी design थाई चे तो लोड क्यो होई चे तो के soil नूँ प्रेसर जे नीचे थी उपर नी direction मा लागतु होई एमा थी बाज सुँ करवानू weight of the bottom plug एतले के पोता नो weight bottom plug नो end the sand filling एतले के जे sand filling एतले के आजे केसोन साख्या को एक वकत फिक्स थाई जाई त्यार पचि एनी अंदर जे sand filling करवा माँ आवे इस sand filling आने आजे self weight of the bottom plug इप बन्ये नो weight बात करवानू पची जे answer वध एनो एटलो वजन चे सवन करवो चोहिया त्यार पचि आवे जे top plug to serve as a suturing for the well cap अटले के top plug नू कारिया सुँँचे आजे well चे open well चे open केसोन से एनी उपर ढाकना नू कारिया करवा चे कोण करवा चे top plug lean concrete नो बने लोई चे अटले के RCC concrete नो बने लोई चे त्यार पचि well cap it transfer the load from the pier to the well below अटले के top plug नी उपर सुँँआ चे well cap अशे अने well cap नो मुख्य कारिया सुँँचे के नी उपर जे pier बनावे लोचे एतले के bridge नो column बनावे लोचे एमाती जे वजन आवे चे आखे आखे आखो वजन क्या ट्रांसपर कर से नीचे open केसोन सुथी अथ्वा तो foundation सुथी त्यार पच्छी छेलो पाट एतले के sand filling एक ट्रांसपर पोर्जन ओफ लोड फ्रोम दे वेल केप टु दे बोटम प्लग अब सेंड फिलिंग एतले हो आगर तमें केसोन जोवो तो केसोन छे एक होलो सेप नो होलो सेप एतले के अंदर थी पोल होई चे तो जे वधारानी जे पोली जग्या चे पोली जग्या ने भरवा माँ टके नंव उप्योगता है आर्सीशन उप्योग नथा तो पने sand filling नो था इसेंड फिलिंग एटले हमां रेटी होई अर्थ हुए एतले का लगळग प्रकानी माटी हुए ग्रेवल्स हुए यह बद्धानी भरती करे ली हुए इसमों कारिय कर से पियर माथी वजन जे केप उपर आउसे टे केप माथी टोप प्लग माथी आ सेंड बदो वजन जे सिधे क्यां ट्रांसपर कर से इतले कि well keep मा थिधे वजन अं एह से औ कि जया ओपन केस ओनम चे कई रिते डुबदबवाँ मा आवे बैसाडवाँ मा आवे फाॉन्डेसन उपर तोहीं मा सवत आफधि लुजान हो उंडावा irm कि in case of sinking on dry ground, dry ground एटले घणी वकते उठतु वे, कि आजे केस्वान्स चे, एवी माटी माटी पन उप्योग करवामा आवे, कि जिया माटी नी अंदर पाणी नुँ लेवल बोव वधार आवे, अती से पाणी नुँ लेवल आवतु वे, अन्ने foundation माटी जो पाय अखोदु आमा आवे, तो एमा थोड़क टाइम माज माटी माटी पाणी बोदी फाउंडेशन मा भेगू थेई जाए, तो एवा कैसी इस माप पन, कैसो न स्नोप योग थाए, तो जो dry ground उपर करवामा आवतु वे, तो सवती पेला सुँ करवामा आवे, कि ओपन एसके वसन, एटले कि खो बेसाडवामा आवे, जो पाणी नी अंदर डूबाडवानु छे, एतले के मीड स्ट्रिम नी अंदर डूबाडवानु छे, तो शुट्यबल कोफर्डेम छे, इपेला कंस्ट्रट करवामा आवे, और त्यार पची एनी अंदर जे, इवेल नों जे कर्ब जे, एनना आउंड होई तो, अने कोफर्डेम कंस्ट्रक्त थे गयो, जो पाणी नी वच्च आपक्रियाट करता हो तो, त्यार पची सुँँ छे, कि जिया कर्ब अथवा तो, जे स्टिनिंग छे, ए आखे आखो भाग नी, आखे आखो केसन नो, आखे आखो भाग नी, पन सरवात नो बिया मिटर नोच भाग छी पेलो पाट, पेलो पोर्जन ची, बिया मिटर नो पोर्जन ची सुँँ करवा माँ आखे, जमिन नी अंदर बेशालवा माँ आखे, त्यार पची सुँँ छे, कि दा वेल इस संग बाई एस्केवेटिंग मेटरियल फ्रों इनसाइड दा कर्ब, यटले के जे माटी चे, जे वेल चे, यह क्या थे जया, एस्केवेटिंग मेटरियल मा अंदर डटाई जासे, पची सुँँ तासे, एस्केवेशन ओप दो स्वेल इनसाइड दा वेल, केन बी डन बाई सेंडिंग डाउन दा वर्कर इनसाइड दा वेल, और बाई उसिंग डिफरांट एक्विपमेंट, इफ हाइट अप जो पाणी नी वच्चे तमे बनावता हो, तो कोफर ने बनाई हो चे, पन तमे जेर संकिंग डूबाड़ाओन कारिया करशो, तेनी यंदनी माटी आशा, इमाटी काढवा माटी सुँँ करवा मावे, के अज ओपन केस्वान यहां मजूर ने अंदर मोकल वा मावे, अथवा तो अलगलग प्रकान एक्विपमेंट नो यूज करवा मावे, एक वखत बधी माटी छे, इनी निकली जाई, त्यार पची बिजो पोर्जन सेट करवा मावे, एतले के बिजो भाग छे, पेला बिया मिटर नो भाग, तो त त्यार पची पाचो बिया मिटर नो ओपन केस्वन नो भाग, एनी उपर बेशाडवा मावे, अने सेम वस्तु छे वारा परिति वारा रिपीट करवा मावे, त्यार पची सुन थासे, कि एक वकत छे, एक डिजायर लेवल सुदि, एतले कि एवा जमिन ना एस्तर सुदि प पची सुन करशे, यह उपर बोटम प्लग निचे आर्सी सुन बोटम प्लग बनावी देशे, एमा सेंड फिलिंग करशे, त्यार पची टोप प्लग अने वेल केप प्रोवाइड करशे, तो आ ती ओपन केस्वन नी सिंकिंग नी प्रोसेस, अवा आगड बात करिए निउम अवा जो डेप्थ कारिये, पानी नी देप्थ ममाध सूटेबलाज यासे, पनी मेक्सिममं 33 मीटर थी ओची है, तेवा कैसेस मा अदेखा बैघर रोटम प्लग आ मेक्सिमं 33 मीटर थी ओचे है, तैवा कैसेस्मार लेवात आवोई छे हवे आज ये न्युमेंटिक केस्वन चे आपन खबर चे उपरती बंद चे नीचे थी खुला चे येटले ज्यारे ने डुबडवामा आवे तो येनी अंदनो जे पानी चे पानी बार काटवामाटे आया तम फिगर मा जोवे रिते के कंप्रेस्ट एर नो उप्योग करवामा आवत वोई छे एक वोकत कंप्रेस्ट एर ने कारणे पानी बार निकली जाई त्यार पचि ये वर्किंग चेंबर चे ये वर्किंग चेंबर माँ आया तमे जे मेन फोल जोवे और मेन फोल मदती एर लोग थुरू मजूर होने छे कि लेबरस ने वर्किंग चम्बर मा मोकलवामा आवे और त्यार पचे यहां खोद काम कारिया करवामा आवतु होई छे त्यार पचे आगड़ वाद किरुएं कि in this case on the worker और वर्किंग चम्बर विच इस ड्रेन आउट ड्रेन आउट एटलेके पाणी बार करूँ अतो तो सुकी करवामा आवकेना द्वारा कंप्रेस एर द्वारा पड़ा यहां जे मजूर होचे इस सतता कंप्रेस एर एटलेके वर्किंग चम्बर जेचे जे केसोन ना तड़ी आवेली छे त्यार यहां जे एटलेके अमुक प्रकानी बिमारी थाईचे एना सुके वामा आवेचे न्युमेंटिक केसोन शिक्नेस एना जो सिंप्टम्स नी वाद करिये तो डेजीनेस एतलेके चक्कर आवा पचिक डबल विजन एतलेके बेबेवस्तु देखावी माथानो दुखावो थाओ बोलवामा प्रोब्लम थावी त्यार पचि पग मा दुखावो थाओ आब दा सुच चे क्या कैसोन सिक्नेस ना उदाहरान चे त्यार पचि वाद करिये तो के प्रिकोजन क्या क्या राखवा जो आप्रकानी सिक्नेस माटे तो के जे मजूर छे अत्मा तो जे लेबर्स छे ए डिवस नी एकट सिप्ट मा काम करवा जोई एटले के आट कलाक नी सिप्ट मा ज मजूरों ने काम करवा जोई त्यार पची मेक्सिमम बार कलाक ती वदारे नी सिप्ट मा मजूरों काम करवा नो जोई त्यार पच्छी वर्किंग चेंबर नूँ जे टेंपरेचर छे 25 डिगरी जे टलूज मेंटेन राख हूँ जोए त्यार पची rate of compressed and decompression should be properly controlled ये टला के compressed air नो जे rate छे ये properly controlled धाऊँ जोए त्यार पची एवा मजूरो के जेने strong heart, relatively low blood pressure and good circulation of blood ये वाज मदूरो के जे जेने अंदर कोईपन प्रकान low BP अथो blood pressure नी problem नो होई येनो heartbeat वेवस्ति दालता होई त्युक्मा सारे रिते सक्सम वेक्ति होने जेमा काम मा राखवा जोई और जे main lock छे के जेमा ती लेबर स्टी आवजा करी सकता होई ये वेवस्ति दालता होई तो आहाता अलग अलग प्रकान्ना के सोंच हवे आगड आपने वाद करशू कोफर डेम शनी हवे जो कोफर डेम नी वाद करिये तो के कोफर डेम इस टेम्परेरी स्ट्रक्चर विच इस बील्ड इन रिवर लेक इटीषी टू रिमोध दे ओटर फ्रों ये रिया और मेक इट पॉसिबल तो केरियो न कंस्ट्रक्षन वर्क अंडर र रिजने बल ड्राइ कंडिशन क्या कंस्ट्रक्च करवा माँ आवे तो कि येवी जग्याए कंस्ट्रक्च करवा माँ आवे एतले के river, तड़ाव, एतले के नदी, तड़ाव, जेने आजु बाजु माँ पाणी छे, एनी वच्चे अबरोबर कॉपफर डेम बनावा माँ आवे, त्यमाथी पाणी काढवा माँ आवे, अने एक dry जग्या पूरी पाड़े, के जनु पचि एमां construction करी सके, तमें फिगर म माज होए रहीते, अथा तो फोटोस माज होए रहीते, कॉपर डेम आर युजिलरी रिक्वाइट टु प्रोजेक्ट सच अज अज देम, डोक, एंड कंस्टक्शन ब्रीज, पियर्श, एन एबूटमेंट, त्यलेके डेम बनावा, ब्रीज बनावा छे, त्यार पछी सिपि तो पाल ड्रेविंग ओपरेशन, एटलेके अब बदी वस्तु किया, अंडर वोटर कंस्ट्रक्शन करवानू थाई, अथो तो एवी जग्या एक जनी आजु बाजु माँ पाणी छे, तो एवा केसिसमा, जो पाल ने अंदर बेसाडवी होई तो एवा केसिमा, त्यार पछ एटलेके ब्रीज, डेयाम, कंस्ट्रक्शन, डोक बनावा, एवा केसिसमा, त्यार पछी, रिमुवल ओप संकन, संकन वेसल्स, एटलेके कोई सीप छे, डुबी गियो जे, तड़िये डुबी गियो जे, पाणी ने अंदर डुबी गियो जे, पाणी पाणी छीचुरो जे, वो उन्डाई जुदी न थी, तो एवा केसिसमा, इसीप ने पाणी माथी बार कादवा माँ टेपन कोफर डेम्स वपराता होई छे, अ क्या प्रकाना कोफर डेम्स वापरवा, एनू सिलक्षन करवा नामू क्राइक्टेरियन जो वाद करिये, तमाँ पेलू क्यों आवशे के एरिया, जे एरिया कोफर डेम्स वापर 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 डेम्स आटी नू लेवल केटलू जे माटी केवी जे एना आधर नकी धाई जे त्यार पाची वेलोसेटी ओप फ्लोविंग वोटर एतले के पाणी जे वहतु पाणी जे जड़ब केटली जे त्ये अने जे अवेलिबिलीटी जे आजु बाजु मां क्या प्रकानू कंस्ट्रक्शन म ट्रिल एना आधर नकी थतु वही जे अलगलग प्रकान ना छो कोफर्डेम जे अर्थ फिलिंग टाइप रोग फिलिंग टाइप रोग फिलिंग टाइप रोग फिलिंग ग्रिब टाइप सिंगल वोल्ड डबल वोल्ड एन सेल्यूरल कोफर्डेम ताँ छय चो कोफर्डेम पर्त Лको फिलीं कुपलेंग नेया खुवी होई अपने डिटेस्टीएलवब उष्द मां वनेला त्यार परचिक ख्यार्य उपयोगमा लेवामा ओखें? के ज्यारे पाणी नी उंडाई छे ए 1.3 मीटर थीमां तीन 1.8 मीटर नी वच्चे वोई तो अच अन्य वेलोसिटी पन केवी वोई बो ओचे अन्य अर्थ फिलिंग कोफर्डेम छे इस सिंप्लेस फोर्म अब कोफर्डेम छे त्यार पजी आगड वात करिये तो के टोप ओफ एमबेक्मेंट एतले के जिया अर्थ फिलिंग करेलू छे एनो जे उपर नो भाग छे पाणी नी सपाटीती ओच्छा मा ओचो एक मीटर उपर रेवो जोई ये आयतामें जोवए रिते त्यार पजी आवए चे रोग फिलिंग कोफर्डेम अर्थ फिलिंग कोफर्डेम नी झे मीटरe पनो आया क्यों यूज करवाम आवए चे पत्छर नो यूज करवामा आवए It is used to when the depth of water retained by the abearthement of StarARE is about 1.8 to 3 meter तले पाणी नी उड याई य्वोवी जोए पत्थर ची मोटा प्रमाण मा अवेलेबल होई आने जे साइड तमें फिगर मा जूओ यह रिते जे साइड पाणी चे ए साइड पन इंप्रोवाइज लेल ओफ अर्थ एटले के माटी नी एक लेयर इंप्रोवाइज लेयर एटले के जमाती पाणी पसार थाई सके फ्रेमवर्क चे जमा होरिजोंटल अने क्रोस बीम एक बिजा उपर होई एटले के जमा लाकडाना बनेला जे बीम जाड़ा बीम एक बिजाने 90 डिगरी अब्या साड़ेला होई छे तो क्रीब आर ओपने एट बोटम एंड फिल्ड विथ रोक और ग्रेवल एटले के निचेनी साट थीके वाऊई छे ओपन एटले वोई छे ने उपनी भाग थीके वाऊई छे पेक करेला वोई छे अन्जे निच्चनो भाग जे चे एटले के रोक पत्थर ग्रेवल आल ना ना काकरा आतले के माटिना मट्रियल ये बद्धाइती भरेलो होई छे अन्चे इसुँ करे चे निच्चनो भाग भरेलो होई छे एटले सुँँँँँचे के जिया क्रीब चे एन ओवर्टर्निंग थातु अटकावा छे त्यार पची वाद करे के केवी-केवी जग्याए चे क्रीब टाइप रोक फिलिंग चे उप्योग मा लेवा मा आवे तो जियां वर्क स्पेस चे बो ओची अवेलेबल होई पची बेड ओप दे स्ट्रीम ये जड़प चे तड़ियाय पाणी नो जे वहन चे बो वधार त्यार पची डेंजर ओफ ओवल टोपिंग एकले के आखे आको डुबी जवानी सक्केता होई अने टिमबर एकले के लाकडु एजीली अवेलेबर होई त्यार पची आवेचे सिंगल वोल कोफर्ड अवे तमा ये फिगर मा जो वह रीते के सव प्रतम चे पिला गाइड वे करवा माटे एक बिजा साथे जोडी देवा माटे सु करवा माँ आवे कि आडाम मेंबर्स बनावा मा आवता होई छे अवे जो सिंगल वोल कोफर्ड अवे वात करिये तो साडा चार मीटर अटले के 4.5 मीटर थिमांडी ने 6 मीटर शुद्धी नी डेप्थ होई तो आप्र कानना कोफर्ड यम वपराता होई छे अना आज ये बीप पाइल छे एतले के जे आपड़े गाइड पाइल की दू एनी वच्चे ने जो स्पेसिंग नी वात करिये तो 1.8 मीटर थिमांडी ने 4 मीटर जेतलू स्पेसिंग वोई छे अव्यसों करवा माँ वे कि जे गाइड पाइल लगाड़े लिवा एनी 90 डिघरी ये एतले के horizontal direction मा runner जयन वेल्स एतले के लाकडाना पट्टा होई एनी साथ बोल्टेट करवा माँ वे एतले के गाइड पाइल ने horizontal जे बीम जे लाकडाना पट्टा जे ना द्वरा अन्य एक वकट सीट पैल बैसाड़ी दिद्धापची सीट पैल नी बन्य बाजु रेती नी थेल्यू भरी औने एक्स्ट्रा सपोट आपवा मावे। उल्के पेला गाइट पायल बेसाडवे मा हुए जाय एने एक़ बिजय साते जोडी देवा मा ँवए त्यार पचिये थे अंधर साने चाल बेसाडवने मा ँवए सीटल पाल नी बनने बाजवा उए रती नोगे टंक्पोर्ट आपवा मा आँए अब डबल वोल कोफ़र्डेम छे, इस सिंगल वोल कोफ़र्डेम जे वोज वोई छे, पर आमा फरक्खाली एकलो जे, कि जहां आब एकज गाइड पाइल और एकज सीट पाइल हो तेनी जग्या यहां बेस सीट पाइल नू लगाडवा मावे ने बे वच्चे नू अंतर वध जारे राखवा मावे आपरक्खाना जो कोफर्डेम जे क्यारे उप्योग मा लेवा मावे कि जहरे depth of the water एकले क्या पाणी नी उन्डएक एकली वोई, 12 मिटर जेतली वोई त्यारे छे इए आपरक्खाना डबल वोल कोफर्डेम जे उप्योग मा लेवाता होई छे, बाकि आखे आखु जे कंस्ट्रक्शन छे, इस सिंगल वोल कोफर्डेम जे उज वोई छे, त्यार पची वाद करिये सेल्यूरेल कोफर्डेम, सेल्यूरेल कोफर्डेम क्यारे उप्योग मा लेवा मा आवे, कि जहरे कोफर्डेम ने काणे मोटो एरिया कवर करवानो वोई, अने पाणी नी उंड़ाई छे इँ अध्यार्थी मांडी ने 21 मिटर नी वच्चे वोई तो हवे आमा बिय प्रकार आवे एमा पेलोचे डायाफ्राम टाथ आये तम फिगर मा जुवए रित कि उभी क्रोस वोल जे अने एने सर्कुलर आर्क वड जोडेली वोई छे कि उभी क्रोस वोलने कैं抵ड जोडेली वोई शर्कुलर आर्क वड अवह शर्कुलर आर्क नी जोडे Canon रेडियस चे ए बेव उड वच्चे ना डिस्टांस जेटली जोईच आने त्यार पच ही अजय सर्कुलर आर्क वड ए एनीोवच्च नोब माटी थी अथ्वाुतो रेती थी भरेल वही चाहि त्यापादक शनुल form मोट drug neighborhoodàyयू आपशिवाव एक भुल्स शनुल अन्यम मोटो कवर करेले वही त्यार विध्यार्थि मित्र आजनुड विडियो लेक्चनी अंदर आपने अलग अलग प्रकान ना कोफर्डियम्स और अलग अलग प्रकान ना कैस्वन्स और अद्वान्टेजिस और कई जग्या ये यूज़ था ही सकर अब दे बाबतो उपर आजना वीडियो लेक्चर ने अंदर आपड़ा चर्चा कही रही थेंक यू स्टुडेंस